तो दोस्तों फाइनली आप लोगों के समस्त sociology यानी कि समाजशास्त्र का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर लेकर आ चुका हूं। इस वीडियो से आप लोगों को पता चलेगा कि sociology का पेपर कैसा होता है और उसमें किस प्रकार के प्रश्न आते हैं और आपकी परीक्षा यानी 2022 और 23 की परीक्षा के लिए कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और आपकी परीक्षा में कौन से प्रश्न आने के चांस हैं, वो भी आपको इस वीडियो में हम बताएंगे। तो कुल मिला के ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। जो भी छात्र हमारे b.a 1st year के छात्र हैं या फिर 1st semester के छात्र हैं और उनको आने वाले दिनों में पेपर देना है sociology यानी समाजशास्त्र का 2022 और 23 के सेशन में, और वो b.a के छात्र हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल success2u पर। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखिए क्वेश्चन पेपर पूरा का पूरा हम आपको बताएंगे कहाँ कहाँ से प्रश्न आते हैं और कौन-कौन से आपकी परीक्षा इस बार आने के चांस हैं, ठीक है। तो लास्ट तक वीडियो जरूर देखें। पहले देख लीजिए b.a 1st year का पेपर है नेप यानी कि जो नई शिक्षा नीति लागू हुई उसी के अकॉर्डिंग का पेपर है 2022 यानी पिछले साल का है, यानी कि इसी वर्ष का भी 2022 से चल रहा है जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, लेकिन अब 23 लगने ही वाला है, ठीक है। तो sociology का पेपर है और बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ sociology. देखिए आप लोग आप ये मैच जरूर कर लीजिएगा, जो पेपर है पेपर का जो नेम होता है वो ज़रूर मैच कर लीजिएगा। अगर ये मैच करता है आपकी यूनिवर्सिटी से तभी आप लोग के परीक्षा में ये सारे प्रश्न आएंगे, ठीक है। लगभग यूनिवर्सिटियों में फिलहाल मैच करता है। बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में अलग-अलग क्वेश्चन पेपर आता है। जैसे समाजशास्त्र का मान लीजिए, कुछ यूनिवर्सिटियों में आ जाए कि समाज, समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए, समाज क्या है। बहुत सारी यूनिवर्सिटी में हो सकता है समाज को परिभाषित करते हुए इसके उद्देश्य बताइए। ऐसे बहुत सारे प्रश्न बनते रहते हैं। अलग-अलग यूनिवर्सिटियों में जो क्वेश्चन होते हैं वो रहते एक ही, कहने का मतलब एक ही होता है, लेकिन थोड़ा घुमा फिरा के रहते हैं, ठीक है। तो एक यूनिवर्सिटी के माध्यम से छात्र के द्वारा पेपर भेजा गया है। फिलहाल ये सत्तर नंबर का पूर्णांक है, हो सकता है कुछ यूनिवर्सिटी में पचहत्तर नंबर का हो, तीन घंटे का समय है, कुछ यूनिवर्सिटी में साढ़े तीन घंटे का समय मिल जाता है, लेकिन है पेपर समाजशास्त्री का और बहुत महत्वपूर्ण है। खंड आ, खंड आ में तीन प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, तीन प्रकार के अति लघुत्तरीय टाइप के, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अति लघुत्तरीय का क्वेश्चन है, यहाँ पर दिया गया है तीन इंटू टू इक्वल सिक्स, यानी कहने का मतलब है आ से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रश्नों के उत्तर पचास शब्दों में दें। यानी कहने का मतलब है ये जो प्रश्न है इनमें से सिर्फ आपको दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं, ठीक है, जिसके लिए आप लोगों को तीन नंबर मिलेंगे। दो प्रश्न हल करेंगे तो छः नंबर मिलेंगे। कई कई यूनिवर्सिटियों में दस क्वेश्चन होते हैं अति लघु उत्तरीय का और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए दो नंबर मिलते हैं। दस प्रश्न हल करने होते हैं, दस प्रश्न के लिए आप लोगों को दस प्रश्नों के लिए बीस नंबर दिए जाते हैं कई यूनिवर्सिटियों में, ठीक है। तो क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट है, नंबरिंग की कोई बात नहीं, हम क्वेश्चन पे आते हैं।
तो सबसे पहले जानते हैं समाजशास्त्र की परिभाषा, या फिर क्वेश्चन हो सकता है इसी प्रकार की समाजशास्त्र को परिभाषित करें, ठीक है, या परिभाषा दीजिए या फिर अर्थ बताइए, ऐसा बहुत प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, लेकिन जो उत्तर है वो एक ही होगा, ठीक है। तो समाजशास्त्र की परिभाषा आपको इस प्रकार लिखनी है कि समाजशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है, क्योंकि इसकी विषय वस्तु मौलिक रूप से सामाजिक है। अर्थात कहने का मतलब इनमें समाज, सामाजिक घटनाओं, सामाजिक प्रक्रियाओं, सामाजिक संबंधों तथा अन्य सामाजिक पहलुओं एवं तथ्यों का अध्ययन किया जाता है, जिसे हम समाजशास्त्र कहते हैं। बस इतना ही लिख देना, आपको पूर्ण नंबर मिल जाएंगे, क्योंकि आपको यहाँ पर सिर्फ परिभाषा लिखनी है, वो भी शॉर्ट में 50 शब्दों में, ठीक है। तो इतना लिख देंगे, आपको पूर्ण नंबर मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है कि सामाजिक समूह की अवधारणा स्पष्ट करें। तो सामाजिक समूह की अवधारणा के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। ये भी आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो इसकी भी परिभाषा आपको जानना जरूरी है। समाज का अर्थ बताइए, यहाँ पर समाजशास्त्र पूछा गया, हो सकता है आपकी परीक्षा में आ जाए समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए और साथ साथ में आ जाए समाज की परिभाषा दीजिए। तो समाज की परिभाषा आपको, मतलब समाज दूसरी चीज़ है और समाजशास्त्र दूसरी चीज़ है, तो आप दोनों का उत्तर अच्छे से पढ़ लेंगे। मैंने समाजशास्त्र का बता दिया, समाज का आप अच्छे से पढ़ लेंगे अपने क्वेश्चन बैंक से या इंटरनेट से, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सामाजिक समूह की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। तो सामाजिक समूह यानी कि सोशल ग्रुप किसी भी दो या दो से अधिक व्यक्तियों के ऐसे समूह को कहते हैं जो एक दूसरे से संपर्क व लेन देन रखें, जिनमें एक दूसरे से कुछ समानताएं हों, यानी कि एक दूसरे से मेल खाते हों, ठीक है, और जो आपस में एकता की भावना रखते हों, उसे ही हम सामाजिक समूह कहते हैं या फिर सामाजिक समूह की अवधारणा कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आपको इसकी परिभाषा लिखनी है, क्योंकि शॉर्ट है तो ज़्यादा डिटेल में लिखने की आवश्यकता नहीं। अगर लॉन्ग में आएगा यही प्रश्न तो आपको डिटेल में लिखना है, ठीक है। सिंपल सी भाषा में हम उत्तर आपको बता दे रहे हैं। फिलहाल आप इन प्रश्नों का उत्तर थोड़ा अच्छे से पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि हो सकता है ये प्रश्न आपके लघु उत्तरीय में आ गया तो आपको वहां पर लंबा यानी कि ज़्यादा लिखना पड़ेगा 200 शब्दों में, ठीक है। आते हैं 3 नंबर क्वेश्चन की ओर कि सामाजिक संगठन को परिभाषित करें। तो सामाजिक संगठन क्या होता है इसके बारे में जानते हैं, ठीक है। बहुत महा-, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये सारे प्रश्न जर्नली हैं और हमेशा परीक्षा में आते ही आते हैं, ठीक है। तो इनका उत्तर जानना आपको लिए बहुत ही जरूरी है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, समाजशास्त्र में, ठीक है, समाजशास्त्र में एक सामाजिक संगठन व्यक्तियों और सामाजिक समूहों के बीच संबंधों का एक पैटर्न है। सामाजिक संगठन के पहलुओं को सभी सामाजिक स्थितियों में प्रस्तुत किया जाता है।
जहां कुछ या अधिक लोगों को सामाजिक मानदंडों के संचालन से उत्पन्न होने वाली परस्पर संबंधी गतिविधियों के एक समूह में डाल दिया जाता है, जिसे हम सामाजिक संगठन कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार आप लोगों की सामाजिक संगठन की परिभाषा लिखनी है। सिंपल भाषा में है, I hope आपको समझ में भी आ गई होगी। और ये महत्वपूर्ण प्रश्न, इसका उत्तर आप अपने अनुसार अपने क्वेश्चन बैंक पे, इंटरनेट पे, गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग कहते हैं कि सर महत्वपूर्ण प्रश्न बता दीजिए, आंसर हम खुद ही ढूंढ लेंगे। तो मैं आपको महत्वपूर्ण प्रश्न भी बता दे रहा हूँ और थोड़ा-थोड़ा मैं अपने अकॉर्डिंग आंसर भी बता देता हूँ। ठीक है, अगला प्रश्न है कि संस्कृति की परिभाषा दीजिए या फिर संस्कृत को परिभाषित कीजिए। संस्कृत नहीं, यहाँ पर संस्कृत की बात हो रही है, कल्चर की बात हो रही है, तो ध्यान रखेंगे संस्कृत और संस्कृति में बहुत अंतर है। ठीक है, तो संस्कृति की परिभाषा आपको इस प्रकार लिखनी है। एक प्रसिद्ध समाजशास्त्री या फिर विद्वान है जिनका नाम है टायलर। ठीक है, जिनका नाम है टायलर। तो टायलर जी की परिभाषा, मतलब कि संस्कृत की परिभाषा कुछ इस प्रकार देते हैं कि टायलर मुख्य रूप से संस्कृत की अपनी परिभाषा के लिए जाने जाते हैं। इनके अनुसार संस्कृत एक जटिल समग्रता है जिसमें ज्ञान, विश्वास, कला, ठीक है, कला, आचार, कानून, प्रथा और अन्य सभी क्षमताओं तथा आदतों का समावेश होता है जिन्हें मनुष्य समाज के नाते प्राप्त करता है, जिसे हम संस्कृत कहते हैं। तो इस प्रकार आपकी परिभाषा बनती है संस्कृति की। तो आप लोग इतना ही लिख देंगे तब भी आपको पूर्ण नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, ये भी हाई लेवल का प्रश्न है, ये भी हाई लेवल का है, ये भी, ये भी, यानी सारे प्रश्न यहाँ पर हाई लेवल के हैं। ठीक है, और अगला प्रश्न इसी में आ जाता है कि सामाजिक स्तरीकरण पर एक संक्षिप्त नोट लिखिए या सामाजिक स्तरीकरण की परिभाषा दीजिए या फिर अर्थ बताइए, ऐसा भी प्रश्न बन सकता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर नोट के बारे में बताया गया, तो चलिए इसके बारे में समझते हैं। तो सामाजिक स्तरीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें व्यक्तियों के समूहों को उनकी प्रतिष्ठा, संपत्ति और शक्ति की मात्रा के सापेक्ष पदानुक्रम, यानी कि क्रम के अनुसार, ठीक है, पदानुक्रम में विभिन्न श्रेणियों में उच्च से निम्न रूप से स्तरीकृत किया जाता है, जिसे हम सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। तो इस प्रकार आपको इस प्रश्न की यानी इस प्रश्न का उत्तर देना है। ठीक है, तो I hope आप समझ गए होंगे और अच्छे से भी लिख लेंगे। ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर, ये जो पांच प्रश्न हैं इस क्वेश्चन पेपर में, ये पांच प्रश्न अति लघु उत्तरीय के बहुत ही हाई लेवल के हैं, ये आपकी परीक्षा में निश्चित देखने को मिलेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगर आप भी फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इनको मैंने पिछली वीडियो में बता भी रखा है, लेकिन इस पेपर में इतने ही हैं तो इतने ही हम जानेंगे आज। ठीक है, अब आ जाते हैं खंडबा की ओर, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्नों की ओर। ठीक है, लघु उत्तरीय प्रश्न में है यहाँ पर यह कि आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर देख लीजिए लिखा है साफ साफ कि प्रत्येक प्रश्न के लिए आप लोगों को यानी कि चार प्रश्न सिर्फ और सिर्फ करने हैं लघु उत्तरीय में, और प्रत्येक प्रश्न के लिए आप लोगों को नौ नंबर मिलेंगे। अगर आप चारों प्रश्न का उत्तर अच्छे से देंगे तो आपको छत्तीस नंबर मिलेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। यहाँ पर आप लोग देख ही पा रहे होंगे, लिखा है डिटेल, आप पढ़ सकते हैं ऊपर, ठीक है। आते हैं हम क्वेश्चन पे, लघु उत्तरीय का है। समाजशास्त्र के क्षेत्र एवं विषय वस्तु की आलोचनात्मक व्याख्या करें, ठीक है। समाजशास्त्र का जो क्षेत्र है, उसकी जो विषय है, सब्जेक्ट है, उसके बारे में आपको लिखना है। तो ये प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये पढ़ लीजिएगा क्योंकि समाजशास्त्र का क्षेत्र बहुत ही बड़ा है और उसके बारे में आपको अच्छे से लिखना महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये परीक्षा में आपके प्रश्न आएगा ही आएगा, ठीक है, याद रखेंगे। दो नंबर प्रश्न है कि व्यक्ति और समाज के बीच संबंधों की विवेचना कीजिए। व्यक्ति, ध्यान दीजिएगा, इंसान यानी कि आदमी, इंसान, व्यक्ति, व्यक्ति और समाज के बीच क्या संबंध है, एक दूसरे के बीच क्या रिलेशन है, वो आपको लिखना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये परीक्षा में देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारतीय सामाजिक व्यवस्था पर एक निबंध लिखिए, यानी कि जो इंडियन, अ, अ, इंडिया की जो सोशल सिस्टम है वो किस प्रकार का है, ठीक है, उसके बारे में आपको लिखना है। बहुत ही हार्ड क्वेश्चन है ये, परीक्षा में प्रश्न आएगा ही आएगा सामाजिक व्यवस्था को लेकर या फिर भारतीय सामाजिक व्यवस्था, ऐसा प्रश्न बनेगा जरूर और आएगा, वो चाहे लघु में आए, चाहे दीर्घ में आए, चाहे अति में आए, आएगा जरूर। ये प्रश्न हाई लेवल का है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि संस्कृत की किन्हीं चार विशेषताओं की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए, क्योंकि आपको इस प्रश्न के लिए नौ नंबर मिल रहे हैं तो आपको कम से कम इस प्रश्न का उत्तर दो सौ से ढाई सौ शब्दों में लिखना होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक, कम से कम, और ज़्यादा हो जाए अच्छी बात है। तो ये भी जनरली प्रश्न है संस्कृत। देखिए अभी अति लघुत्तरीय में भी प्रश्न आया था, यही प्रश्न आपके लघुत्तरीय में भी आया, लेकिन यहाँ पर विशेषताएं बताना है बस, ठीक है, ये भी हाई लेवल का है। अगला प्रश्न है पांच नंबर की समाजीकरण के प्रमुख स्तर क्या हैं। समाजीकरण के क्या-क्या देखिए मुख्य यानी कि मेन लेवल हैं, उनके बारे में आपको लिखना है। बहुत ही हाई लेवल का और जनरली प्रश्न ये भी है, समाजीकरण से भी जुड़ा प्रश्न बनता है, वो चाहे समाजीकरण की परिभाषा लीजिए, चाहे आप प्रमुख स्तर बताइए, ठीक है, ऐसा प्रश्न आएगा जरूर परीक्षा में, ठीक है। अगला प्रश्न यहीं पर बनता है कि सामाजिक नियंत्रण को परिभाषित करें, यानी कि जो सामाजिक नियंत्रण है ये प्रश्न तैयार कर लीजिएगा, हाई लेवल का प्रश्न आएगा ही आएगा, इतना चाह ना आए कि प्रकार बताइए, लेकिन सामाजिक नियंत्रण को परिभाषा जरूर आएगी, तैयार कर लीजिएगा, अच्छा प्रश्न है।
अगला प्रश्न है कि सामाजिक गतिशीलता की प्रमुख विशेषताओं एवं प्रकारों की विवेचना कीजिए। आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, इतना महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, इसे आप लोग इग्नोर भी कर सकते हैं। लेकिन बाकी के जो सामाजिक नियंत्रण है, समाजीकरण है, सांस्कृतिक है, सामाजिक व्यवस्था है, ठीक है, और समाजशास्त्र का क्षेत्र, ये हाई लेवल के प्रश्न है, इनको पढ़ना जरूरी है इनका उत्तर, ठीक है। और अगला प्रश्न आ जाता है आप लोगों का खंड सा यानी कि दीर्घ उत्तरीय, ठीक है। तो दीर्घ उत्तरीय में आप लोगों को आ, कितने प्रश्न करने हैं, सिर्फ और सिर्फ दो। क्या लिखा है कि खंड सा में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रत्येक प्रश्न के लिए आप लोगों को 14 नंबर यानी कि 14 नंबर दिए जाएंगे। इस यूनिवर्सिटी यानी कि जिस यूनिवर्सिटी का पेपर उसमें बताया जा रहा, आपकी यूनिवर्सिटी में हो सकता है कि दीर्घ उत्तर में प्रश्न आए, उसके लिए आप लोगों को एक क्वेश्चन के लिए 10 नंबर दिए जाएं, लेकिन इस यूनिवर्सिटी में 14 नंबर मिल रहे हैं, ठीक है। दो प्रश्न करने पे आपको 28 नंबर मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं इनमें से कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और कि आपकी परीक्षा में कौन से आने के ज़्यादा चांस है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि समाज का अन्य समाज विज्ञानों के साथ संबंध को स्पष्ट कीजिए। जो समाजशास्त्र है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, समाजशास्त्र का अन्य जो समाज, अन्य समाज विज्ञान है उनके साथ क्या इनका रिलेशन है, क्या एक दूसरे से मेल खाते हैं, किस प्रकार संबंध है, वो आपको डिस्क्राइब करके लिखना है। बहुत ही हाई लेवल का जनरली प्रश्न है और आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बता रहा हूँ, इसको तैयार कर लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए। दो नंबर है कि ये परिस्थिति एवं भूमिका पर निबंध लिखिए। तो ये ये जो प्रश्न है ये इस परीक्षा में आया है, लेकिन आपकी देखिए ये क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन दिया गया है तो आप इसको पढ़ सकते हैं। इसका उत्तर मेरे अकॉर्डिंग ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगर आप कहें कि ये क्वेश्चन मतलब कि दो कैटेगरी में रखें, जैसे कि पहले तो मैं आपको बता दूं लो और मीडियम और हाई, तो इस क्वेश्चन की हम जो कहेंगे कि ये मीडियम टाइप का है या फिर लो ही टाइप का है, हाई टाइप का नहीं, यानी कि टॉप लेवल का क्वेश्चन नहीं है, तो इसे आप लोग इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि परिवार को परिभाषित करें, परिवार के प्रमुख प्रकारों की आलोचनात्मक व्याख्या करें। तीन स्टेज में इस क्वेश्चन को रखेंगे हम, लो, ठीक है, मीडियम और हाई। तो इन लो और हाई, सॉरी लो, मीडियम और हाई, तो ये किस प्रकार का क्वेश्चन है, तो ये आपका हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ना तो ये लो है और ना तो मीडियम है। ये प्रश्न परीक्षा में आएगा ही आएगा कि परिवार को परिभाषित करें, परिवार के प्रमुख प्रकारों का वर्णन करें या फिर आलोचनात्मक व्याख्या करें, ऐसा प्रश्न बनेगा। तो ये हाई लेवल का प्रश्न है, परीक्षा में आने का पूर्ण चांस है, तो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, इसका आंसर। लेकिन इस प्रश्न का उत्तर आपको 500 शब्दों में देना है, इस प्रकार से तैयार करिएगा, ठीक है, लॉन्ग में।
अगला है कि सामाजिक संघर्ष पर एक निबंध लिखें। तो इस प्रश्न को भी हम तीन कटघरी में रखेंगे, आपका लो हो गया, मीडियम हो गया और हाई। तो इस क्वेश्चन को हम रखेंगे मीडियम में, ठीक है, या फिर लो में भी रखेंगे। सबसे पहले तो मेन मीडियम कटघरी में रखेंगे, अगर मीडियम में नहीं आता तो फिर लो में रख देंगे, क्योंकि ये कभी कदार पूछ लिया जाता, हमेशा नहीं आता। लेकिन फिर आप लोग इस प्रश्न को ज़रा ध्यान दे दीजिएगा, थोड़ा पढ़ लीजिएगा, आपके लिए हेल्पफुल है क्वेश्चन, ठीक है। तो इस प्रकार पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर था, अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय। आपको इसमें मैंने बताया कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है, कौन सी आपकी परीक्षा में सबसे ज़्यादा आने के चांस है, कौन से प्रश्न को आपको तैयार करना है, सारी जानकारी हमने आपको दी है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में भी आ गया होगा। और आप इसी तरह के अन्य भी सब्जेक्ट का क्वेश्चन पेपर चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं, हम आप तक प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। जो जो क्वेश्चन का आंसर पॉसिबल होता है हम आंसर भी बताते हैं, और जल्द ही हम सोचेंगे, मतलब कि हम प्रयास करेंगे कि सभी प्रश्नों का उत्तर आप लोगों को दें, ठीक है। तो हमने वेबसाइट भी बनाई है, उस पर काम चल रहा है। जल्द ही इन सभी प्रश्नों का, यानी जितने भी मॉडल पेपर हैं उन सभी का जो क्वेश्चन तो है ही इसमें, और उसका आंसर सहित आपको वेबसाइट पे मिलेगा, जिसका नाम है क्वेश्चन पेपर डॉट कॉम। आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।